मैं कहूँगी कि ये सब अ, हमारे अ, मेरे बप्पा ने ही किया हुआ, हमारे भगवान ही करते हैं। अच्छे लोगों का साथ हमेशा हमारे साथ रहता है। कभी-कभी देखिए हमें लगता है कि इंसान अच्छा है, बट वो शायद अच्छा नहीं निकलता है। हम वो नहीं देख पाते हैं जो ऊपर वाला देखता है।
हम्म।
कहते हैं कि ऊपर वाले ने कोई बात ऐसी सुनी होती है जो हमने नहीं सुनी होती है। इसलिए जितने भी हमारे आसपास नेगेटिव लोग होते हैं उनको अपने आप ऊपर वाला निकल निकाल देता है। चीज़ों में जो मैं टॉक्सिक लोगों के बीच में थी, सो इन that case इस साल मेरे लाइफ में इतना सुकून है।
सो राजश्री, बहुत बहुत स्वागत है TV Masala में। और हर साल की तरह बप्पा एक बार फिर आपके घर पधार चुके हैं और बहुत ही खूबसूरत बप्पा के ये जो अ, मूर्ति है वो है। अ, क्या कहना चाहेंगी इस साल, क्या मन में भावना है, क्या अ, मन में श्रद्धा लेकर बप्पा को घर पर लेकर आई हैं?
इस साल पता है एक अजीब सा सुकून है मुझे। अ, मुझे बहुत अच्छा लग रहा है। अ, मुझे इस इस साल, अ, हालांकि पिछले साल अ, काफ़ी चीज़ों में मैं उलझी हुई थी, अ, इतना टाइम नहीं दे पाई जहाँ तक मुझे पता है।
हम्म, हम्म,
मुझे वो जब बप्पा जा रहे थे तब मुझे वो फील हो रहा था कि कुछ चीज़ों में जो मैं टॉक्सिक लोगों के बीच में थी, सो इन that case इस साल मेरे लाइफ में इतना सुकून है।
हम्म, हम्म, हम्म,
और आज मॉर्निंग जब मैंने भगवान जी की स्थापना की, गणपति बप्पा की स्थापना की है, तब से मुझे इतना अच्छा लग रहा है, इतना सुकून लग रहा है, ऐसे लग रहा है बस बप्पा के चरणों में बैठी रहूं।
हम्म,
और जैसे कि आपने कहा कि इस बार मैंने क्या सोचा है, क्या उम्मीद रखी है, मैंने बप्पा से सिर्फ और सिर्फ एक उम्मीद रखी है, हमारी सेहत का ख्याल रखे, हमारे घर में खुशियाँ रहे, बस मेहनत हम करेंगे।
हम्म,
अगर हमारी सेहत अच्छी रहेगी तो मेहनत हम हमेशा करेंगे और बप्पा तो है हमारे साथ में।
बिल्कुल, बिल्कुल। और ये जो सजावट है इतनी खूबसूरत है क्योंकि हर साल हमने पिछले साल भी देखा था कि ये सजावट इतनी ही खूबसूरत थी, लेकिन इस बार आपने ये गुलाब का थोड़ा-सा टच ज़्यादा दिया है। तो मैं जानना चाहूँगी कि अ, ये डेकोरेशन का आइडिया किस तरीके से आया और अ, क्यों ये डेकोरेशन चूज़ किया आपने?
हाँ, डेकोरेशन का आइडिया सिर्फ मुझे ही आया है। मुझे गुलाब बहुत पसंद है, रोज़ बहुत पसंद है और हमेशा अ, अगर अ, याद होगा सब आपको या पूरे व्यूअर्स को याद होगा, मैं दगड़ू शेठ को बहुत मानती हूँ।
हम्म,
मैं सिद्धिविनायक एंड दगड़ू शेठ दोनों को बहुत मानती हूँ। अ, कहा जाता है कि सिद्धिविनायक की मूर्ति नहीं लानी चाहिए, विसर्जन नहीं होता है उसका, तो इसलिए मैं दगड़ू शेठ की जो ओरिजिनल मूर्ति है, वो ये दगड़ू शेठ ओरिजिनल मूर्ति है उनकी, वो लोग उनकी जो रियल मूर्ति है वो इसी तरीके से गोल्ड सोने चांदी से जड़ी हुई है।
हम्म, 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 हम्म,
तो वो सेम भगवान मैं इस बार अपने घर लेके आई हूँ और मुझे ऐसे लगता है कि अ, हमारे घर की वाइब जब भगवान इतने सोने चांदी में हमारे घर में मड़ के आए हैं तो इसकी वाइब ही अलग है।
हम्म, हम्म।
बस।
सो वाइब तो डेफिनेटली अलग है। और अगर मैं आपके घर की बात करूं या अ, गणपति बप्पा की बात करूं, उनको मोदक खाना बहुत पसंद है और आपके घर का मोदक, मतलब मैं कहूँगी आंटी बहुत ही अच्छे मोदक बनाती हैं। आपसे जानना चाहूँगी, आंटी मोदक बनाती है, आप कितनी हेल्प करती हैं या आप भी मोदक बनाना जानती हैं?
मैं मोदक बनाना जानती हूँ। खैर मैं भगवान जी के सामने खड़ी हूँ कि कोई झूठ नहीं होगा यहाँ पे। आंटी ने ही मोदक बनाए हैं।
हम्म।
मैंने बचपन से सब किया हुआ है, मोदक का चूरन बनाने से लेके उसको गोल गोल बनाना, फिर कभी-कभी मेरे हाथ से ना वो चूरन कम जाता था, आटा ज़्यादा हो जाता था, वो खाने में इतने बेकार लगते थे, ऐसे लगता था कि हम आटा ही आटा खा रहे हैं।
हम्म। हाँ।
तो फिर मम्मी हमें उठा देती थी कि उठो यहाँ से, आटे आटे भर रहे।
हम्म।
फिर मम्मी अपने हाथ से जितना चूरन चाहिए, जितना आटा चाहिए, वो हिसाब से बना के, फिर इसलिए मम्मी बहुत अच्छे से बनाते हैं।
हम्म। हम्म।
माँ तो माँ होती है।
बिल्कुल, लेकिन आप खाती हैं मोदक या आपने फिटनेस का ख्याल रखने के लिए अवॉइड करती हैं?
<laughs> ना जी ना, सब कुछ मैं खाती हूँ, कोई फिटनेस का फिटनेस का ख्याल रखती हूँ मैं। अ, मैं स्वीट बहुत कम, मतलब स्वीट ना के बराबर ज़ीरो खाती हूँ। बट रही बात मोदक की, मैं ज़रूर खाती हूँ, मेरा पूरा हक है। भोग लगाने के बाद जो मोदक बचते हैं वो मेरे होते हैं।
अच्छा। <laughs> तो अगर मैं बप्पा की बात करूं तो अ, जैसे कि हम सब जानते हैं कि आपको बिग बॉस में जाने का एक शौक है, तो इस बार म- बप्पा से मांग लिया है कि बप्पा ये वाली काम मेरी मनोकामना जो है बिग बॉस हाउस में जाने की, उसे पूरी कर देना?
देखिए, मैंने अभी तक बप्पा से कुछ नहीं बोला है, बट जैसे आपने अभी बोला तो मुझे लगता है बप्पा ने अभी सुन लिया है।
हम्म। हम्म।
तो अभी हम बप्पा के हाथ में छोड़ते हैं कि क्या मैं बिग बॉस के घर जाऊंगी, तो ये हमारा सीक्रेट रहेगा।
<laughs> ओके, सो ये तो हुई डेकोरेशन की और खाने की बात, लेकिन ग्यारह दिन की गणपति बप्पा को आप ग्यारह दिन के लिए पूरे लेके आते हैं। मैं जानना चाहूँगी पहले बार जब आप लोगों ने गणपति बप्पा को घर लेकर आए थे, क्या यादें उससे जुड़ी हुई है?
पहले दिन की याद तो मैं बहुत छोटी थी, बचपन की यादें हैं ये।
हम्म।
अ, मैं बहुत छोटे से गांव से हूँ, तो हमारे यहाँ घर घर में गणपति होते हैं, हर एक घर में गणपति होते हैं, वहाँ की प्रथा ही वही है।
हाँ।
तो हम लोग क्या करते थे, डे में स्टार्ट करते थे एक घर, और सबके दरवाजे खुले रहते हैं हमारे यहाँ, छोटा सा गांव है तो सबके दरवाजे खुले ही रहते, खुद के घर थे वो।
हम्म।
तो एक घर में गए, फिर दूसरे घर में गए, फिर तीसरे घर में गए। और जब मैं छोटू थी ना, मैं थोड़ी बदमाश थी, मैं आज भी बहुत बदमाश हूँ, तो मुझे ना प्रसाद खाने के लिए मिलता था।
हम्म। हम्म।
तो मेरा ऐसा था कि चलो सबके घर में जाके ऐसे हाथ जोड़ेंगे, फिर उसके बदले हमें प्रसाद मिलेगा।
हम्म।
तो मैं स्पेशली प्रसाद खाने जाती थी।
लास्ट ईयर यही वो टाइम था जब you know आपने किसी को भाई बनाया था अपना, और कोई आपके साथ यहाँ खड़ा था इसी जगह पर और आरती भी की थी। एंड आज हम उस इंसान को नहीं देख रहे हैं, क्या कहना चाहेंगे, क्योंकि अभी फ़िलहाल के लिए वो मुंबई भी आए हैं, क्या कहना चाहेंगे?
मैं कहूँगी कि ये सब अ, हमारे अ, मेरे बप्पा ने ही किया हुआ, हमारे भगवान ही करते हैं। अच्छे लोगों का साथ हमेशा हमारे साथ रहता है। कभी-कभी देखिए हमें लगता है कि इंसान अच्छा है, बट वो शायद अच्छा नहीं निकलता है। हम वो नहीं देख पाते हैं जो ऊपर वाला देखता है।
हम्म।
कहते हैं कि ऊपर वाले ने कोई बात ऐसी सुनी होती है जो हमने नहीं सुनी होती है, इसलिए जितने भी हमारे आसपास नेगेटिव लोग होते हैं उनको अपने आप ऊपर वाला निकल निकाल देता है। क्योंकि मैंने वो शायद सुना नहीं है मेरे बारे में जो मेरे पीछे से मेरे छल कपट किया जाता है, वो ऊपर वाला देखता है तो अपने आप ही हटा देता है।
हम्म।
And I am very much happy.
हम्म।
मैं इसीलिए कह रही हूँ वो सुकून वर्ड जो मैंने यूज़ किया है ना, ये वही सुकून वर्ड है। मैं एक, अ, अपना भी लड़ रही थी, साथ में किसी और का भी लड़ रही थी। अब मुझे ऐसे लगता है कि मैंने अपना टाइम ख़राब किया। जो भले-भले लोग बोल रहे थे, जो समझदार लोग बोल रहे थे कि मत लड़ो, मत लड़ो, मत लड़ो, अपना टाइम वेस्ट हो रहा है, आपका काम वेस्ट हो रहा है, और ये बात सच थी।
हम्म।
अब मैं शांति से सब कुछ बैठ गई हूँ, बैक टू ब्रेड बटर, अपना काम देख रही हूँ, अपना घर देख रही हूँ, अपना परिवार देख रही हूँ।
हम्म। हम्म।
एंड रियली बहुत बड़ा थैंक यू मैं करती हूँ मेरे मीडिया के भाई बहन का, आपका और मेरे सारे मीडिया का बहुत साथ दिया। मुझे तो ऐसा लगता है कि मैं भी एक छोटी मीडिया की बेटी ही बन चुकी हूँ।
बिल्कुल, बिल्कुल।
Really thank you very much.
Thank you so much. और लास्टली जाने से पहले गणपति बप्पा, मंगल मूर्ति, और बप्पा से क्या मन, क्या कहना चाहेंगी बप्पा के लिए?
Morya Morya. बप्पा के लिए, बप्पा मैं चाहती हूँ आप कभी मत जाना, आप सिर्फ ग्यारह दिन के लिए आते हैं। शायद हमारे कैलेंडर में ऐसा होता कि बप्पा एक महीना रहेंगे, दो महीना रहेंगे, तो हमारी घर की वाइब्स और पूरी मुंबई की जो वाइब होती है ना, इतनी स्ट्रांग हो जाती है, इतनी स्ट्रांग। अब जैसे गणपति बप्पा आ गए, हमारी वाइब बढ़ गई। अब थोड़े दिन के बाद माता रानी आएगी, हमारी वाइब और स्ट्रांग हो जाएगी। उसके बाद गण दिवाली आएगी, हमारी वाइब और स्ट्रांग।
Right.
तो अब हमारी पूरी पॉजिटिविटी वाला टाइम है, सारी नेगेटिविटी भाग गई।
Hmm.
तो गणपति बप्पा मोरिया।
Thank you so much हमसे बात करने के लिए।